स्वागत है आपका Bolta Hindustan में, मैं हूं आपके साथ फरीन सैफी। इस बुलेटिन में आज हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ में सीएम का ऐलान, लेकिन राजस्थान और मध्य प्रदेश को लेकर क्यों है बीजेपी परेशान? सुप्रीम कोर्ट का जम्मू कश्मीर को लेकर बड़ा फैसला, क्यों कहा जल्द मिले राज्य का दर्जा? महुआ मोइत्रा ने क्यों दी एथिक्स कमेटी के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती? मायावती का बड़ा फैसला, आखिर कौन होगा बीएसपी का नया उत्तराधिकारी? ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर भाजपा ने क्यों बदला अपना रुख? और आखिर में आपको बताएंगे कि अनुच्छेद 370 पर कोर्ट के फैसले को लेकर विपक्ष क्यों है नाराज। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की खास बुलेटिन की। विधानसभा चुनावों के नतीजे 3 दिसंबर को आने के बाद और बीजेपी को बहुमत मिले हफ्तों बीत जाने के बाद भी राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश का सीएम कौन होगा, इस सवाल ने भाजपा की चिंता बढ़ाए रखी थी। लेकिन अब फाइनली ये तय हो गया है कि छत्तीसगढ़ का सीएम कौन होगा। छत्तीसगढ़ को अपना नया सीएम मिल गया है। वहां पर बीजेपी ने विष्णुदेव साय को प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया है। विष्णुदेव साय प्रदेश की राजनीति में बड़ा आदिवासी चेहरा है। वो कुनकुरी से विधायक हैं। वो अब तक 4 बार से सांसद, 3 बार के विधायक और छत्तीसगढ़ में भाजपा के अध्यक्ष की कमान भी संभाल चुके हैं। साथ ही विष्णुदेव साय केंद्र सरकार में राज्य मंत्री भी रह चुके हैं। राज्य में आदिवासी समुदाय की आबादी सबसे ज्यादा है। विष्णुदेव इसी समुदाय से भी आते हैं और जिस तरह से भाजपा ने छत्तीसगढ़ में एक आदिवासी चेहरे को सीएम पद की कमान संभाली है, इसे 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले इसे बीजेपी का बड़ा दाव भी माना जा रहा है। लेकिन छत्तीसगढ़ को उसका सीएम मिलने के साथ ही अब सवाल ये भी उठने लगा है कि राजस्थान और मध्य प्रदेश को उसका सीएम कब मिलेगा। नतीजों को आए हुए हफ्ते से ज्यादा बीत गए हैं, लेकिन फिर भी अभी तक भाजपा के खेमे में सीएम चेहरे को लेकर इतनी चिंता क्यों है? आखिरकार कब राजस्थान और छत्तीसगढ़ को उसका सीएम मिल पाएगा? इन प्रदेशों की जनता को और कितना इंतजार करना पड़ेगा? आखिर कब पता चलेगा कि कौन बनेगा मध्य प्रदेश और राजस्थान का मुख्यमंत्री? अब आपको बताते हैं कि जम्मू कश्मीर को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्या ऐसा फैसला ले लिया है जिसको लेकर फिर एक बार जम्मू कश्मीर चर्चाओं में आ गया है। दरअसल जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने पर सुप्रीम कोर्ट की मुहर लग गई है। अनुच्छेद 370 को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटाए जाने को लेकर कोर्ट ने कहा है कि जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है। 370 को हटाना और स्पेशल स्टेटस खत्म करना केंद्र सरकार के अधिकार क्षेत्र में था। आर्टिकल 370 का प्रावधान उस समय युद्ध के बाद उपजे हालात को लेकर किया गया था। यह अस्थायी है, मतलब ये अवैध है। चीफ जस्टिस ने कहा कि जम्मू कश्मीर को फिर से राज्य का दर्जा दिया जाए, इसमें देरी नहीं होनी चाहिए। चुनाव को ज्यादा देर तक होल्ड पर रखा नहीं जाना चाहिए। कोर्ट ने चुनाव आयोग को 30 सितंबर 2024 तक जम्मू कश्मीर में चुनाव कराने का भी निर्देश दे दिया है। इस मामले पर चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली 5 जजों की बेंच ने फैसला दिया है। खैर, आप लोगों को क्या लगता है कोर्ट के इस फैसले पर क्या आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद जम्मू कश्मीर का विकास और ठीक से हो पाएगा? और यह आर्टिकल हटने के बाद क्या-क्या बदलाव जम्मू कश्मीर में हमें देखने को मिल सकते हैं? अपनी राय जरूर दें।
अब आपको महुआ मोइत्रा के बारे में बताते हैं कि कैसा अडानी पर सवाल पूछने पर उन्हें संसद से निष्कासित कर दिया गया था। अब उन्हीं से जुड़ी एक और खबर सामने आ रही है। टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने संसद के सदस्यता से निष्कासन को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे दी है। रिश्वत लेकर संसद में सवाल पूछने के मामले में 8 दिसंबर को महुआ मोइत्रा की लोकसभा सदस्यता खत्म कर दी गई थी। लोकसभा से निष्कासन के बाद महुआ ने कहा कि एथिक्स कमेटी ने मुझे झुकाने की कोशिश की है और जो रिपोर्ट बनाई है उसमें काफी नियम तोड़े भी गए हैं। ये बीजेपी की अंत की शुरुआत है, लेकिन फिलहाल उन्होंने एथिक्स कमेटी के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे दी है। महुआ को अडानी के खिलाफ बोलने पर अपनी संसद सदस्यता गंवानी पड़ी थी, लेकिन मुसलमानों को जिहादी बोलने वाले, गालियां देने वाले सांसद बने रहते हैं। इस बात से यह अंदाजा लगाया जा सकता है दोस्तों कि बीजेपी के लिए अडानी कितने ज्यादा जरूरी हैं। अगर कोई अडानी पे बोलेगा तो उसका जवाब बीजेपी देगी, क्योंकि अडानी ही सरकार है और अडानी ही सरकार चला रहे हैं। अडानी के खिलाफ बोलना जैसे सरकार के खिलाफ बोलना है, एक सिक्के के दो पहलू बीजेपी और अडानी हैं। जब तो महुआ मोइत्रा को अपनी संसद सदस्यता गंवानी पड़ी थी, लेकिन अब उन्होंने अपनी निष्कासन को लेकर कोर्ट में अपील की है और एथिक्स कमेटी के फैसले को कोर्ट में चुनौती दे दी है। अब आपको बसपा सुप्रीमो मायावती से जुड़ी खबर बताते हैं। आखिर उन्होंने ऐसा क्या बोल दिया जिसके बाद हर तरफ उनकी चर्चा हो रही है। दरअसल बहुजन समाज पार्टी की बैठक में बसपा प्रमुख मायावती ने बड़ा ऐलान करते हुए भतीजे और पार्टी के नेशनल कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया है। आकाश आनंद फिलहाल उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड को छोड़कर पूरे देश में पार्टी के अलग-अलग विंग को देखेंगे। लेकिन अब सवाल ये है कि मायावती ने आकाश आनंद को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया है, लेकिन उन्हें किन-किन चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। सबसे पहले तो आकाश आनंद के सामने बड़ी चुनौती उस पार्टी में बदलाव लाने की है जो एक समय में राष्ट्रीय राजनीति में बड़ी खिलाड़ी मानी जाती थी, क्योंकि जिस तरह से दलित केंद्रित पार्टी, पार्टी का उसके ही क्षेत्र में पिछले दो विधानसभा में हमें गिरता समर्थन आधार दिखा है, उससे यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि पार्टी को बदलाव की जरूरत है। खैर, बीएसपी के अंदर एक बड़ा तबका बहुत वक्त से एक नए चेहरे की तलाश में था, जो कि मायावती के ऐलान के बाद बसपा को नए नेतृत्व लगभग मिल सा गया है। लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि आकाश आनंद इसको किस तरह से लेते हैं और पार्टी के गिरते ग्राफ को वो कैसे संभाल पाते हैं। अब आपको बीजेपी के उन खोखले दावों के बारे में बताते हैं जिनको वो राजस्थान में लोगों के सामने लेकर आई थी, लेकिन चुनाव जीतते ही वो अपने इन दावों से पलट गई। दरअसल राजस्थान के विधानसभा चुनाव से पहले अमित शाह ने अपनी रैली में ओपीएस यानी ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा उठाया था। कहा था कि हमने ओपीएस पर विचार के लिए कमेटी बनाई है, वो कमेटी उस पर काम कर रही है, जैसे कमेटी की रिपोर्ट आएगी हम उस पर विचार करेंगे। और हमेशा से ही ओल्ड पेंशन स्कीम का मुद्दा देश भर में भी उठाया जाता रहा है, लेकिन हमेशा से ओल्ड पेंशन की मांग हमेशा लोग करते रहे हैं। लेकिन अब बीजेपी ने लोगों को एक और तोहफा दे दिया है चुनाव जीतने के बाद, और सरकार ने जो झूठे वादे करके दिखाए थे, उन जो लोगों के सामने लुभावने वादे करने की कोशिश की थी, इसी तरह उसने जो राजस्थान के अंदर भी चुनावों से पहले ओपीएस का मुद्दा उठाया था, लेकिन इसका ग्राउंड जीरो पर क्या असर हुआ है? जो जोरों शोरों से राजस्थान में अमित शाह ने ये मुद्दा उठाया था, लेकिन अब इस दावे का क्या हुआ है, आइए हम आपको बताते हैं इसकी सच्चाई क्या है। दरअसल लोकसभा में वित्त मंत्रालय ने साफ साफ कह दिया है कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए ओपीएस बहाल करने का फिलहाल कोई प्रस्ताव नहीं है। मतलब सेंट्रल एम्प्लॉइज के लिए केंद्र सरकार की तरफ से ओल्ड पेंशन को बहाल करने का कोई भी मूड नहीं है। ये बातें बिल्कुल अब साफ साफ कर दी गई हैं कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए ओपीएस बहाल करने का फिलहाल कोई प्रपोजल नहीं है। चुनाव में तो बस इस मुद्दे को खूब उठाया गया था, लोगों से इस मुद्दे पर वोट भी मांगे गए थे, लेकिन फिलहाल इस मुद्दे पे वित्त मंत्रालय ने अपने रुख साफ कर दिया है कि अभी इस मुद्दे पर कोई प्रस्ताव नहीं है। तो दोस्तों, आप लोग अब खुद ही सोच सकते हैं कि कैसे बस चुनाव को जीतने के लिए लोगों से झूठे वादे किए गए थे, लेकिन सत्ता में आते ही कैसे इन वादों को साइडलाइन कर दिया गया है और बीजेपी ने लोगों को चुनाव में आते ही, चुनाव जीतते ही एक तोहफा भी दे दिया है। अब आपको फिर से एक बार जम्मू कश्मीर लेकर चलते हैं, जहां पर अनुच्छेद 370 हटाए जाने पर सुप्रीम कोर्ट की मुहर लग गई है, लेकिन कोर्ट की मुहर लगने के साथ ही राजनीतिक पारा भी चढ़ गया है। कुछ नेताओं ने कोर्ट का समर्थन किया है तो वहीं कुछ ने इस पर नाराजगी भी जाहिर की है। सबसे पहले आपको प्रधानमंत्री मोदी के बारे में बताते हैं कि आखिर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर प्रधानमंत्री की क्या प्रतिक्रिया है। कोर्ट के इस फैसले के बाद प्रधानमंत्री ने इसे ऐतिहासिक फैसला बताया है और साथ ही कहा है कि आज का फैसला सिर्फ कानूनी फैसला नहीं है, यह आशा की किरण है। कोर्ट के फैसले से एकता के मूल तत्व को मजबूती मिली है। वहीं गृह मंत्री अमित शाह ने भी कोर्ट के फैसले का स्वागत करते हुए ट्वीट करते हुए कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 370 हटाने के फैसले को बरकरार रखा है, मैं इसका स्वागत करता हूं। 5 अगस्त 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आर्टिकल 370 को हटाने का विजनरी फैसला किया था। तब से जम्मू कश्मीर में शांति और सामान्य स्थिति बहाल हुई है। कभी हिंसा से बदहाल रही घाटी में तरक्की और विकास ने इंसानी जिंदगी को नए मायने दिए हैं। टूरिज्म और एग्रीकल्चर के क्षेत्र में प्रोस्पेरिटी आई है, जिससे जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों की इनकम का लेवल भी बढ़ा है। वहीं इस फैसले के बाद विपक्ष थोड़ा नाराज नजर आ रहा है। इस फैसले पर गुलाम नबी आजाद ने कहा है कि अनुच्छेद 370 को कैंसिल करना एक गलती थी, इसे करने से पहले जम्मू कश्मीर के राजनीतिक दलों से भी पूछा जाना चाहिए था। सुप्रीम कोर्ट ने हमारी सुप्रीम कोर्ट में हमारी आखिरी उम्मीद थी, लेकिन इस फैसले से जम्मू कश्मीर के लोग खुश नहीं हैं। वहीं जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आइडिया ऑफ इंडिया की हार है। जम्मू कश्मीर के लोगों से कहना चाहती हूं कि हिम्मत मत छोड़ो। सुप्रीम कोर्ट का आज का फैसला एक पड़ाव है, मंजिल नहीं है। हमारे विरोधी चाहते हैं कि हम उम्मीद छोड़ दें, लेकिन ऐसा नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल 370 अस्थायी है, यह हमारे नहीं भारत के तसव्वुर की हार है।
कोर्ट के फैसले के बाद उमर अब्दुल्ला ने भी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की। उन्होंने कहा कि फैसले से निराश हूं, लेकिन डिस्करेज्ड नहीं हूं, संघर्ष जारी रहेगा। यहां तक पहुंचने में बीजेपी को दशकों लग गए, हम लंबी दौड़ के लिए भी तैयार हैं। साथ ही उन्होंने आगे कहा कि मीडिया को हमसे कोई भी प्रतिक्रिया लेने से भी रोका जा रहा है। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कोर्ट के फैसले पर? क्या अनुच्छेद 370 हटाना वाकई सही है या नहीं है? नेता जिस तरह से बयान दे रहे हैं, विपक्ष नाराजगी जता रहा है, इन सभी बातों से आप लोगों को क्या लगता है? हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।